बहुत पहले उनकी बेहनों ने मुझसे कहा था कि इनकी लिए कोई अच्छा सा रिष्टा तलाश करूँ भाई मुझे तो रफीद भाई बहुत ही माकूल आदमी लगते हैं तुमने एक दफ्सROपा मुझसे जिखर किया था कि तुमारा थीज था तंग है और कंज कर्देवर्दी के भी तुम बात कर रही थी तो अगर अगर तुष से यहां गर तो तो गजए अगर तो इस मान हो जया है, यह तो ओप वासीआद एक माह के लिए इससे बड़ी बात दुषिय का हो सकती है कि उसकी बेटी जहां भी जाये, जिस घर में भी जाये, खुश रहे शवब मुझे मुझे अपनी बेटी को भी तो देखना है रफीर भाई इतने धन्दोलत के अकेले मालिक है तुम्हारी बेटी तो उस घर में राज करेगी मलीका बनके रहेगी वो और फिर हो सकता है कि इतार तुम्हारी भी कोई मदद हो जाये वो तुम्हारी भी काम आ सके मेरे बेटी खुश रहेगी माला तुम्हारी बेटी तो राज करेगी मालिकन बनके रहेगी उस घर में और हो सकता है कि उसकी वजए से तुम्हारी भी दिन फिर जाए लेकिन रफिर साब कि उमर कुछ कम होती तो हो हां ये तो तुम ठीक कहरे हो मगर देखो जो पिसमत में होता है वो ही होता है रजिया और फिर ये भी तो देखो कि ऐसे रिष्टे बार बार नहीं भी ना करते मैं तो कहती हूं कि तुम इस रिष्टे पर गौर शरूर करना और हां देखो वो गुंडे दोबारा जेल से रहा होकर बाहर आ गए वो किसी भी वक कुछ भी कर सकते हैं अरे तुम्हें तो चाहिए कि अपनी पीची को जन्दी से जन्दी उसको अपने घर का कर दो हां पीची कर दो झार प्यो पर अच्छा बाद रुज़ा जल्दी आगिया, मुझे काई साब के बास कहां से जाना है? भाईया, वो भाईया, आप मुझे आप से नरा बात करनी है, आप से जड़ा साइड पर आओगे? अब हाँ कर ले ना, मैं बात में आओगा. भाईया, मुझे अभी बात करनी है, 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 बात तो सुनो दो मिनिटर लगेंगे भई यह साइट पर आजा तुमेर बात कर रहा है देख रहा है मैं किसी जरूरी काम से जा रहा हूँ रात को आना रात को आगे मुझसे बात कर लेना बस अजा जाके मुगीम के साथ जाके का उसके काम में हाथ बड़ा चल बड़ी मुश्किल से रजिया बेरों को राजी करने की कोशिक कर रही हूँ इसलिए कि परसो मेरा निका है अब जादा बाते करने के जुरूरत नहीं है तो परसो के बाद तो मेरी शादी करा सकते हो ना हाँ ठीक है सोचूँगा मेला नाम है उखवस्शी मेला नाम है उखवस्शी आप्डा अँखि CA के जाए प्रफेशी तरह प्रफेशी आश्या घ्राथ जो प्रफेशी प्रफेशी जोड़ी आपको प्रफेशी तुम तो फार भी फर रही हो डाठो यह बताओ अमारे काम का क्या हुआ अब इस काम में थोड़ा वक्त लगीगा अब लड़की के रिष्टेदारों को बंदूग की नोग पिराजी करने से तो रही में मगर आपके उन दामों को क्या हुआ कि मैंने बड़े बड़े रिष्टे कराए है हाँ हाँ तो कराए है बेशक कराए है मेरे वो दावे गलत थोड़े ही से मगर यहां तो मामला ही कुछ और है अरे बड़ी मुश्किल से रजिया बिदूं को राजी करने की कोशिक कर रही हुआ है और हाँ सुना तुमने आई वो जो गुटे थे ना कमभाद मारे वो ठाने से चुटके फिर आगे क्या कह रही हो मुझे इस बारे में तो कुछ भी नहीं बता लो कर लो बाज अरे भाई ऐसे दुकाम नहीं चेले गहां देखो खाला सची बाद है मुझे इस बारे में वाकित बेलकुल कोई ख़बर नहीं है लेकिन खेर तुम फिगर ना करो मैं भाईजां से कहके उनको ठाने के साथ जरूर कराऊंगी हाँ क्या रजिया राजी होगे विष्टे के लिए हम यो समझ दो करीब करीब राजी होगे लेकिन इरादे बदलते हुए देर नहीं लगती अरे तुम क्यों परिशान हो रही हो अरे हमने जिस विष्टे में हाट डाल दिया उसे पक्का किये बिना दम नहीं लेते तुम बिलकुल इत्मिनान रखो यही तो इत्मिनान मैं चाहती हूँ आपा और हाँ सुनो मुझे तुमारे भाई है ना अरे उनकी कुछ अच्छी तरह खिलाई खिलाई करती रहो आफिर जवान जहान लड़की से कैसी बात कर रही है खाला आप वाईजाने सुननी हो तो भूसीबत आजाईगी वेगो भला इन्हें क्या हो गया फेर कैसे चले गए यह मुझे फर्दा करने लगें क्या अजब जमाना आगिया विया यह आप से परदा थोड़ी कर रहे खाला यह तो आप से शर्मा रहे है नो भला लुए भला तुम बस ऐसे ही अभी खाला तुम बस ऐसे ही तुम बाज नहीं आओगी आप तर हर वक्त उट पटांग उफ्तगू फिर वो ही नाटक जरा अपनी उम्र देखी है तुमने बाजन मैंने तो यूविक मज़ाख में कह लिए जानता हूँ, सब जानता हूँ मैं अच्छा भाई, मैं तो अब चलती है और हाँ, एक बात बता दूँ कि शादी के बाद मैं भाई रफीब से अपना हिस्ता अलहदा से लूँगी मैं भी एक बात वाज़ कर दू कि मुझसे किसी चीज़ की कोई तुवक्व न रखियेगा जिससे जिल्सला चल रहा है उसी से बात किये शेकर अरे सुनिये तो बारा अरे भाई, बैनों का खाता अलग और आपका खाता अलग अरे हम आपको छोड़ने वाले नहीं है भाई रफीब आप से कुछ नग दी और एक बड़ा समिठाई का ध्रबालिये बगर जान नहीं छोड़ेंगे अलगा आप उबात प्थानी कैसे लोगों थेबाद अपक्ता है अरे आप कहा जाएंगे आपको जाएंगे अच्छा प्रचाए तो जाएंगे झाल झाल